खोल कर रखा है। दोबारा से लॉन्ग आया, इनने एक क्वांटिटी और बढ़ा दी। जो मैंने स्ट्रैटेजी इंडिकेटर लगा रखा है एज ए डेमो पर्पज से लगा रखा है, जिससे ये एवरी पंद्रह मिनट, एवरी पंद्रह सेकंड में अलर्ट्स दे। आप देख सकते हो यहाँ पर फिफ्टीन सेकंड लिखा है, तो it's mean पंद्रह सेकंड में अलर्ट्स आते रहेंगे। देखो तीसरा ऑर्डर लगा दिया, जैसे जैसे अलर्ट्स आ रहे हैं वैसे वैसे ऑर्डर लगा रहा है। तो अब मैं आपको कौन सा, हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि MT5 पे ऑटोमेशन ट्रेडिंग कैसे करते हैं विथ फुल्ली एल्गो। तो बाकी चीज़ें मैं बाद में बताऊंगा। सबसे पहले मैं इसे ऑन कर रहा हूं आपके सामने और मैंने स्टार्ट करा ऑल इनएक्टिव अलर्ट्स को एंड येस करा। अब आप देखना इधर हो क्या रहा है, ब्रीफ में मैं आपको बाद में समझाता हूँ। जैसे जैसे अलर्ट्स आएंगे वैसे वैसे ऑर्डर लगेंगे और अलर्ट्स क्या आ रहा है, ऑर्डर क्या लग रहा है, वो हम आपको बताते रहेंगे। ये देखो एक अलर्ट्स आया बाय का और इनने पुरानी पोजीशन क्लोज करके नई पोजीशन लगा दी। तो हमारे पास पुरानी पोजीशन थी नहीं तो इनने लगाई नहीं, नई पोजीशन इनने यहाँ पर लगा दी। राइट साइड में MT5 खोल रखा है, लेफ्ट साइड में Tradingview खोल कर रखा है। दोबारा से लॉन्ग आया, इनने एक क्वांटिटी और बढ़ा दी। जो मैंने स्ट्रैटेजी इंडिकेटर लगा रखा है एज ए डेमो पर्पज से लगा रखा है, जिससे ये एवरी पंद्रह मिनट, एवरी पंद्रह सेकंड में अलर्ट्स दे। आप देख सकते हो यहाँ पर फिफ्टीन सेकंड लिखा है, तो it's mean पंद्रह सेकंड में अलर्ट्स आते रहेंगे। देखो तीसरा ऑर्डर लगा दिया, जैसे जैसे अलर्ट्स आ रहे हैं वैसे वैसे ऑर्डर लगा रहा है। तो अब मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाता हूँ कि कर क्या रखा है। पहले हम देखते हैं इंडिकेटर कौन सा लगा रखा है। यहाँ पर एक इंडिकेटर लगा रखा है जिसका नाम है डेमो ग्रीन और रेड। ये ग्रीन कैंडल पे बाय का सिग्नल देगा, रेड कैंडल पे सेल का सिग्नल देगा, ठीक है जी। और ये एक जस्ट डेमो पर्पस पे पर्पस से, इसका प्रॉफिट एंड लॉस से कोई मतलब नहीं है, एज ए लर्निंग के लिए। तो ये जैसे, जैसे कि आप देख रहे हो रेड कैंडल बन रही है, जैसे ही कंफर्म होगी तो ये देखो पुराने ऑर्डर काट दिया और सेल का सिग्नल लगा दिया। आप लाइव देख सकते हो और इसी के साथ साथ मैं बता रहा हूँ। तो जो भी सिग्नल बनेगा उसके अगली कैंडल पे कंफर्म माना जाएगा और ये अलर्ट्स लगाएगा। जैसे कि ये रेड बनाता तो इस कैंडल पे इनने क्लोज करने का सेंटेक्स दिया और नई सेल की पोजीशन लगा दी। अब जब तक ये सेल सेल रेड रेड आते जाएंगे, ये सेल सेल ऐड करता रहेगा और इसी तरीके से ऑर्डर लगाता रहेगा। तो हम बात कर रहे थे कि मैंने दो अलर्ट्स लगा रखे हैं और इसके अंदर फुल्ली एल्गो का सेंटेक्स लगा रखा है। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, एपीआई कनेक्शन कैसे बनता है इसकी वीडियो मैं पहले ही डाल चुका हूं। यहाँ मैं फुल्ली एल्गो के ऑर्डर के बारे में बताना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहली बात कि पीसी ऑन हो ऑफ हो डजेंट मैटर, आपने अलर्ट्स लगा दिए उसके बाद पीसी बंद कर दिया, आपके ऑर्डर लगते रहेंगे। जैसे मेरे दो अलर्ट्स लगे हुए हैं, अभी मैं पीसी बंद कर दूंगा तो आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग करके कौन दिखाएगा, इसलिए ये सिनेरियो मैं आपके सामने क्रिएट नहीं कर सकता, इसलिए आपको मैंने ये बता दिया। दूसरी चीज़ कि जैसे आप देख रहे हो इसकी फ्रीक्वेंसी, जैसे ही अलर्ट्स आ रहा है, अगर आप देखोगे ये अलर्ट्स आया और ये ऑर्डर लगा दिया, तो जो इसकी फ्रीक्वेंसी है, जो हम पुराना मेटा ट्रेडर यूज़ करते थे, मेटा ट्रेडर जिसके लिए आप तीस डॉलर और सौ डॉलर या दस डॉलर की सर्विस अलग से लेते थे थर्ड पार्टी पे, उससे बहुत ज़्यादा फास्ट है। मेरे ख्याल से two x three x fast है। ये देखो जैसे ग्रीन का सिग्नल आया, इनने पुरानी पोजीशन सारी क्लोज कर दी और नई पोजीशन लगा दी। आप है ना रिकॉर्डिंग को भी देखते रहना साथ के साथ जो हो रहा है। अब हम बात करते हैं कि हमने करा क्या है।
तो सबसे पहले हम वेबसाइट पे चलते हैं। अब आपको मैं दिखा देता हूँ, ऑर्डर अब बाद में देखना। और यहाँ पर आप सेंटेक्स पे क्लिक करोगे तो सेंटेक्स पे क्लिक करते ही आप इस पेज पे पहुँच जाओगे। मैंने एक यहाँ पर सेंटेक्स बना रखा है। आपको क्या करना है, आपको M T four and M T five पे जाना है और फुल्ली एल्गो सेंटेक्स बनाना है। इसका मतलब क्या है मैं आपको समझा दूं। पुरानी पोजीशन क्लोज, नई पोजीशन है। तो मैं यहाँ पर BTC ले लेता हूँ जिससे मैं आपको समझा भी सकूँ कि मैं क्या करना चाह रहा हूँ। BTC USDT, USD, USD, ठीक है जी। क्वांटिटी मैं कर देता हूँ 0.01, ठीक है जी। और बाय और स्टॉप लॉस और टेक प्रॉफिट में 100 पॉइंट का डाल देता हूँ, 100 रुपये का, मतलब 100 डॉलर का डाल देता हूँ, ठीक है जी। अब ये ये जनरेट हो गया, इसे कॉपी करना है और इसका यूज़ करना है। अब इसका यूज़ क्या है मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात, ये जो ऑर्डर लगाएगा वो ये इस सिंबल पे ऑर्डर लगाएगा, क्वांटिटी ये लगाएगा, बाय साइड का ऑर्डर लगाएगा, 100 रुपये का स्टॉप लॉस रखेगा, 100 यूएस डॉलर का, और 100 यूएस डॉलर का टारगेट रखेगा। अब 100 यूएस डॉलर कैसे, जैसे कि बिटकॉइन का प्राइस दो हज़ार डॉलर, बीस हज़ार डॉलर चल रहा है, तो ऑटोमेटिक 19,900 पे ये आपका स्टॉप लॉस लगा देगा और उन्नीस, बीस हज़ार सौ पे ये टेक प्रॉफिट लगा देगा। जो वैल्यू है वो जो करंट प्राइस है उससे प्लस माइनस कर देगा। I hope आपको समझ आ गया होगा। ऐसे आपको एक बाय का सेंटेक्स बनाना है, ये बाय का बन गया, और ऐसे आपको सेल क्लिक करके एक सेल का बनाना है, ये सेल का बन गया। ये दो अलर्ट्स बन गए। उसके बाद आपको अपने Tradingview पे जाना है और यहाँ पर दो अलर्ट्स बनाने हैं। आप कोई भी इंडिकेटर ले सकते हो। मैंने जो इंडि ये अगर मैं इस इंडिकेटर को हटा दूं तो आप इस तरीके का अगर मैं इंडिकेटर लेता तो इतनी जल्दी जल्दी ऑर्डर नहीं आते और फिर क्या होता कि मैं आपको लाइव नहीं दिखा पाता। तो मैंने एक ऐसा इंडिकेटर चूज करा जिसका सिग्नल बहुत फास्ट है, तो 15 सेकंड में सिग्नल दे रहा है, हर कैंडल पे सिग्नल दे रहा है, इसलिए मेरे को डेमो पर्पज से ये इंडिकेटर लेना पड़ा। अभी इसे बंद कर देते, जो इंडिकेटर चल रहा है उसी को चलने देते हैं, ठीक है जी। तो आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने क्रिएट करा। अब इन दोनों को मैं ऑफ कर देता हूँ आपके सामने, पहले अलर्ट्स को, नहीं तो ऑर्डर जाते रहेंगे। मैंने ऑफ कर दिया। तो इस तरीके से आपका जो है ना पुरानी पोजीशन क्या होगा, जब आपका बाय का सिग्नल आएगा। अब मैं दूसरा इंडिकेटर ऑन कर देता हूँ दिखाने के लिए। एज ए एग्जाम्पल, जब भी आपका बाय का सिग्नल आएगा तो आपकी पुरानी पोजीशन को क्लोज कर देगा, नई पोजीशन बाय की ऐड कर देगा। जैसे ही सेल का सिग्नल आएगा शॉर्ट का, तो पुरानी पोजीशन इसको क्लोज कर देगा एंड नई पोजीशन शॉर्ट साइड की ऐड कर देगा। इस तरीके से आपका सिनेरियो चलता रहेगा फुल्ली एल्गो में। आपने अलर्ट्स बना दो, उसके बाद ये चलता रहेगा। एक बार मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, फुल्ली एल्गो मैंने आपको बता दिया कैसे बनता है। और अब जो ऑर्डर का वो है लॉग, अगर आपको देखना है, मैं पेज को रिफ्रेश करता हूँ तो आप यहाँ देखोगे जितने भी मेरे ऑर्डर गए उसका मिली सेकेंड लिखा है। तो जो आज ये ऑर्डर जा रहे हैं अभी के टाइम पे जो जा रहे थे पंद्रह सेकंड में मेरा ऑर्डर लग रहा था, ये मिनिमम डेढ़ सेकंड में जा रहे थे। एक हज़ार सेकंड में हज़ार मिली सेकंड होते हैं, तो ये डेढ़ सेकंड के अंदर अंदर जा रहे थे ऑर्डर। आप टाइम देख सकते हो। इस तरीके से काम करेगा। डिपेंड करता है आप क्या यूज़ कर रहे हो। अगर टीपीएसएल नहीं यूज़ कर रहे होते तो और फास्ट जाता, क्योंकि कम रिक्वेस्ट यूज़ होती है उसके अंदर। तो फिर से मैं इसे इधर करता हूँ। I hope आपको पता चल गया होगा कि ये कैसे काम कर रहा है। अभी मैंने ऑक्टाएफएक्स का अकाउंट यूज़ कर रहा हूँ MT5 के साथ। आप किसी भी ब्रोकर का अकाउंट यूज़ कर सकते हो। एक बार को मैं दोबारा चला देता हूँ इस चीज़ को, और पहले मैं इसे हटाता हूँ और इस इंडिकेटर को लगाता हूँ जो लगा हुआ था। एंड मैं आपके सामने रिमूव करके, हाँ, आपके सामने इसको जो अलर्ट्स बना रखे इन्हें चला देता हूँ। अलर्ट्स बनाने आपको आते होंगे, नहीं आते तो एक बार दिखा देता हूँ। मैंने इसे सेलेक्ट करा, अपना इंडिकेटर चूज करा, इसमें कस्टम अलर्ट्स था तो मैंने लॉन्ग करा, वंस पर बार क्लोज कर दिया क्योंकि रीपेंट इंडिकेटर था। और यहाँ पर आपको अपना वेबबुक डालना है। वेबबुक कहाँ से मिलेगा ये भी बता देता हूँ मैं आपको, दोबारा से इसको फुल खोल के दिखाता हूँ। डैशबोर्ड पे जाओगे और ये रहा आपका सीक्वेंस वेबबुक, इसे कॉपी करोगे और यहाँ पर आप पेस्ट कर दोगे। उसके बाद आपको यहाँ पर एज आ टाइप करना है, जो भी आप टाइप करना चाहते हो। लॉन्ग, मैं लॉन्ग टाइप कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर, यहाँ पर आपको ये सिंटैक्स डालने, ऐसे आपको दो अलर्ट्स बनाने तो और आपका काम हो जाएगा। मैं अपना बने हुए अलर्ट्स दिखा देता हूँ। जो लॉन्ग का अलर्ट्स है मेरा कुछ इस तरीके से, ये सेंटेक्स डला हुआ है, ये अलर्ट्स नेम है, ये वेबबुक है, और जो शॉर्ट का अलर्ट्स है ये सेंटेक्स डला हुआ है, ये नेम है, ये वेबबुक है। इस तरीके से मेरा डला हुआ है। अब मैं इसे साइड में कर देता हूँ एंड मैं इसे रन कर देता हूँ। अभी मेरी पोजीशन सेल साइड में पहले से खड़ी हुई है। जैसे मैं इसे एक्टिवेट करूंगा, जो अलर्ट्स है मेरे एक्टिवेट होंगे और आप देखोगे मेरे ऑर्डर जाने शुरू हो जाएंगे। अब जैसे ये कैंडल कंफर्म होगी कि ये ग्रीन है तो ये इस पोजीशन को काटेगा और नई पोजीशन सेल की बाय की लगा देगा। तो हम आपके सामने ही देख लेते हैं। जैसे इधर आएगा तो आप देख लेना, ये टैग आ रहा है लॉन्ग शॉर्ट, ये लॉन्ग आया, ये पोजीशन काटी और ये लगाई। इस तरीके से ये लाइव काम करेगा। I hope आपको पता चल गया होगा। प्रीवियस वीडियो में मैंने बता रखा है कि एपीआई कैसे कनेक्ट करते हैं। Thank you for watching this video and bye. इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए या WhatsApp पे हमें मैसेज कर दीजिए।